So hello everyone, welcome back to my channel. तो गाइस, जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि मैं अपने चैनल पर आपको काफ़ी अच्छी अच्छी जो है वैकेंसी के अपडेट ला के लेकर के आते रहता हूं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको छोटा सा काम कर देना है, जो कि वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाना है, वहाँ पे अपना जो है ब्रांच को मेंशन कर देना है। जैसे कि अगर आपने वी बी टेक डिप्लोमा वगैरह कर रखा है तो वो ब्रांच को मेंशन कर सकते हो। अगर आपने आईटीआई कर रखा है तो कौन सी ट्रेड में कर रखा है वो भी यहाँ पे मेंशन कर सकते हो, जिससे कि मुझे काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलती है आपके लिए जॉब फाइंड करने में। तो ऑलमोस्ट आप सभी लोग जान गए होंगे, ठीक है। और जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया भाई सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आपको मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वैकेंसी के अपडेट लेकर के आने वाला हूँ। तो जाकर के Telegram को भी ज्वाइन कर लेना, जिससे कि क्या होता है ना कि मैं जो है यूट्यूब पे अपडेट नहीं दे पाता हूँ, तो जल्दी से मैं Telegram पर जो अपडेट आपको करा देता हूँ। तो गाइस जैसा कि आप देख ही पा रहे होंगे कि आज की जो वैकेंसी आ रखी है वो आ रखी है दोस्तों अडानी कंपनी की तरफ से, ठीक है। यहाँ पे बहुत ही अच्छी बहुत ही तगड़ी वैकेंसी के साथ साथ आपको सैलरी भी देखने को मिलेगी और यहाँ पे आपको डायरेक्ट यहाँ पे बेस्ट इंटरव्यू के बेस्ट पे यहाँ पे आपकी सिलेक्शन बेस्ड आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, जिसमें सैलरी भी काफ़ी तगड़ी आपको देखने को मिलेगी। पैंतालीस हज़ार रुपये पर मंथ तक यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी, जो कि आप अपने मोबाइल की स्क्रीन पर देख ही सकते हो। एंड अगर मैं बात करूँ दोस्तों यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में, तो यहाँ पे अगर आपने दोस्तों यहाँ पे आईटीआई कर रखा है, ठीक है, आईटीआई आपने किसी भी ट्रेड के अंदर कर रखा है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। डिप्लोमा आपने कौन सी ट्रेड कौन सी ब्रांच में कर रखा है वो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और आगे मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा कि कौन कौन कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, कौन कौन से ब्रांच वाले और कौन कौन से ट्रेड वाले। तो ये जानने के लिए दोस्तों वीडियो को आपको ध्यानपूर्वक देखना होगा, तभी आपको जो है पूरी जानकारी यहाँ पे आप ले पाओगे और तभी जो आप पूरी जानकारी के माध्यम से पूरी वीडियो के माध्यम से जो है समझ पाओगे। एंड अगर मैं बात करूं दोस्तों यहाँ पे जो है यहाँ पे देख सकते हो काफ़ी अच्छा मौका निकल कर आ रहा है फ्रेशर कैंडिडेट वालों के लिए भी यहाँ पे काफ़ी अच्छा मौका निकल कर आ रहा है, जो कि यहाँ पे आप देख ही सकते हो, ठीक है। एंड दोस्तों यहाँ पे जो है ना कि काफ़ी सारी जो वैकेंसीज हैं वो या तो आपके ज़्यादातर वर्क एक्सपीरियंस मांगा जाता है या फिर दोस्तों आपको यहाँ पे प्राइवेट की तरफ से वैकेंसी देखने को मिलती है। तो ये जो वैकेंसी है दोस्तों बिल्कुल यहाँ पे परमानेंट वैकेंसी निकल कर आ रही है, ठीक है। यहाँ पे परमानेंट वैकेंसीज आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगी, जिसमें दोस्तों सैलरी भी काफ़ी आपको तगड़ी देखने को मिलेगी यहाँ पे। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हम इसकी इन्फॉर्मेशन यानी बेसिक डिटेल्स के बारे में पूरी जानकारी ले लेते हैं, उसके बाद मैं आगे को आपको प्रोसेस बताऊंगा। तो गाइस जैसा कि अब आप देख ही सकते हो यहाँ पे मैंने पूरा प्रोसेस के साथ में पूरी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आपको दे रखी है, जिससे कि आपको कोई भी दिक्कत ना हो, ठीक है, समझने में और अप्लाई फॉर्म को करने में। यहाँ पे आप देख ही पा सकते हो यहाँ पे अडानी जॉब रिक्रूटमेंट 2023 पोस्ट जो निकली है यहाँ पे 200 प्लस पोस्ट यहाँ पे देखने को मिलेंगी for ITI candidate, diploma candidate, ठीक है। और यहाँ पे अगर आप फ्रेशर कैंडिडेट हैं तो भी आप अप्लाई कर सकते हो। अगर मैं बात करूँ यहाँ पे शॉर्ट इन्फॉर्मेशन के माध्यम से, तो यहाँ पे शॉर्ट इन्फॉर्मेशन के माध्यम से दोस्तों मैंने पूरी जानकारी यहाँ पे प्रोवाइड करा रखी है, आपको देख सकते हो यहाँ पे अडानी कंपनी में वैकेंसीज निकली हैं न्यू कैंडिडेट के लिए। अगर आप बिल्कुल फ्रेश कैंडिडेट हैं तो उनके लिए भी यहाँ पे वैकेंसीज हैं। अगर आपके पास एक्सपीरियंस है किसी भी टाइप का तो भी आप यहाँ पे जो है अप्लाई कर सकते हो। अडानी कंपनी की तरफ से जो वैकेंसी निकली जिसमें B B tech, I T I diploma, graduation, twelfth, tenth कर रखा है, तो भी कैंडिडेट यहाँ पे वो कैंडिडेट अप्लाई कर सकेंगे। इस इस फॉर्म के लिए भरने के लिए आपको क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगी गई है, एज लिमिट क्या होनी चाहिए, कैसे सिलेक्शन होगा, ठीक है, ये सारी जानकारी मैं आपको यहाँ इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे आप देख ही पा रहे होंगे, जो कि यहाँ देख सकते हो अडानी रिक्रूटमेंट 2023, जो कि यहाँ पे फ्रेश कैंडिडेट के लिए वैकेंसीज आपको देखने को मिलेंगी। For ITI diploma B BTech candidate के लिए भी वैकेंसी देखने को मिलेगी। 200 प्लस यहाँ पे आपको पोस्ट देखने को मिल सकती हैं। बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे नेम ऑफ कंपनी के बारे में, तो यहाँ पे आप देख ही पा रहे होंगे, यहाँ पे अगर मैं कंपनी की बात करूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हो अडानी ग्रुप की तरफ से वैकेंसीज निकाली गई हैं अडानी कंपनी की तरफ से। एंड अगर बात करें दोस्तों यहाँ पे who can apply in Adani company, तो यहाँ पे कौन कौन अप्लाई कर सकता है, तो जैसा कि आप देख ही सकते हो यहाँ पे बोथ मेल एंड फीमेल दोनों ही कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे दोस्तों अप्लाई करने के लिए आपको कैसे करना होगा, जो कि यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हो Adani company apply mode on. तो अप्लाई करने का प्रोसेस जो है वो यहाँ पे ऑनलाइन के माध्यम से है। सभी छात्र छात्राएं जो क्या करेंगे ना, ऑनलाइन के माध्यम से कैरियर के फॉर्म माध्यम से फॉर्म को भरना होगा। कैसे फॉर्म को भरना होगा ये भी मैं आपको जानकारी दूंगा। साथ ही साथ अगर मैं बात करूँ यहाँ पे पोस्ट नेम की, तो यहाँ पे आपको पोस्ट जो देखने को मिल जाएगी, यहाँ पे आप देख सकते हो एसोसिएट मैनेजर की पोस्ट यहाँ पे आपको देखने को मिल रही है, ठीक है। एसोसिएट मैनेजर की आपको पोस्ट देखने को मिल रही है और यहाँ पे असिस्टेंट मैनेजर की पोस्ट यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी। आगे मैं आपको यहाँ पे पूरा प्रोसेस बताऊंगा। साथ ही साथ यहाँ पे आप देखने को मिल जाएगा कि आपकी लोकेशन कहाँ रहने वाली है, तो लोकेशन जो रहेगी वो आपकी अक्रॉस इन इंडिया के अंदर ही रहने वाली है। और यहाँ पे एज लिमिट देख सकते हो, यहाँ पे मिनिमम एज आपकी 18 वर्ष होनी चाहिए और मैक्सिमम आपकी जो आयु है वो 32 वर्ष तक होनी चाहिए। एज रिलेशन में अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपको देख सकते हो, यहाँ पे आपको ओबीसी वालों के लिए 3 ईयर है, एससी एसटी वालों के लिए 5 ईयर एंड एक्स सर्विसमैन के लिए 10 ईयर रहने वाला है। अगर मैं बात करूँ दोस्तों यहाँ पे एप्लीकेशन फीस के प्रोसेस के बारे में, तो भाई यहाँ पे एप्लीकेशन फीस का प्रोसेस जो है वो कैसे होगा, क्या होगा, तो इसमें आपको कोई भी शुल्क नहीं देना होगा, जो कि आपको कैरियर के माध्यम से फॉर्म को भरना होता है, ठीक है। तो कैरियर के माध्यम से आपको फॉर्म भरोगे तो वहाँ पे आपको पे नहीं करना होगा। जनरल ओबीसी वालों के लिए देख सकते हो यहाँ पे जीरो शुल्क है, एससी एसटी कैंडिडेट वालों के लिए भी यहाँ पे जीरो शुल्क रखा गया है। अगर आपने भाई अभी तक Telegram को जाकर ज्वाइन नहीं किया, जाकर कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, मैंने पिन कमेंट भी कर रखा है। एंड अगर बात करें यहाँ पे सैलरी की, तो भाई सैलरी जो रहेगी वो आपके यहाँ पे आपके जो डिपेंड करेगी आपके अनुभव और योग्यता के आधार पे, ठीक है, तभी आपको उसके बेस्ड पर आपको सैलरी यहाँ पे मिलने वाली है और आपको सैलरी देखने को मिलेगी। डायरेक्टली बात करें सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में, तो सिलेक्शन प्रोसेस जो रहेगा वो आपको देख सकते हो बेस्ड ऑन यहाँ पे interview, written test and documents verification. तो इन तीन के अकॉर्डिंग आपका यहाँ पे सिलेक्शन बेस्ड आपको देखने को मिलेगा। अगर बात करें एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, तो यहाँ पे आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन होनी चाहिए ट्वेल्थ कर रखा हो आपने, आईडी कर रखा हो, ठीक है, बीटेक कर रखा है, बीई कर रखा है, पोस्ट ग्रेजुएशन कर रखा है या फिर डिप्लोमा वगैरह कर रखा है, तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। साथ ही साथ यहाँ अगर बात करें दोस्तों हम यहाँ पे एप्लीकेशन डेट्स के बारे में, तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो कि स्टार्टिंग डेट जो हुई है वो यहाँ पे तेरह तीन दो हज़ार तेईस से हो गए हैं फॉर्म भरना, और एप्लीकेशन की जो लास्ट डेट रखी गई है अट्ठाईस तीन दो हज़ार तेईस रखी गई है, ठीक है। आप डायरेक्टली बात करें दोस्तों यहाँ पे कैसे आपको अप्लाई करना होगा, अप्लाई का प्रोसेस कैसे है, तो देखिए दोस्तों बहुत ही इजी तरीका से मैं आपको बताऊंगा कैसे आपको अप्लाई करना होगा। आपको दोस्तों डायरेक्टली आ जाना है गूगल पर, ठीक है। आप गूगल पर आओगे, गूगल पर आने के बाद यहाँ पर देखिएगा आपको सर्च बार का ऑप्शन, जैसे कि अब आप देख ही पा रहे होंगे, इस सर्च बार के ऑप्शन पे आपको यहाँ पे जो है टाइप करना होगा Online Job Tak, जैसा कि आप यहाँ पे देख ही पा रहे होंगे। यहाँ पे दोस्तों मैंने टाइप कर दिया Online Job Tak, ठीक है, देख सकते हो यहाँ पे Online Job Tak टाइप कर दिया। टाइप करने के बाद मैंने जैसे सर्च किया, आप देखोगे कि आपको यहाँ पे फर्स्ट स्टेप पर ही आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है। यह आपको कैपिटल लेटर में भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। सिंपली क्या करना है आपको यहाँ पे इसके ऊपर यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। एंड गाइस जैसे ही क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। और दोस्तों मैं आपसे पहले ही कह चुका हूँ वीडियो के स्टार्टिंग में कि अगर आपने अभी तक वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाकर के अपनी ब्रांच और अपनी ट्रेड को मेंशन नहीं किया है भाई, जाकर के कर सकते हो, जिससे कि मुझे बहुत ही हेल्प मिलती है वहाँ पे। और यहाँ पर आप देख ही सकते हो आपको फर्स्ट स्टेप पर ही आपको देखने को मिल जाएगा अडानी जॉब रिक्रूटमेंट 2023। सिंपली आपको करना क्या है, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। एंड जैसे ही क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद जो कि मैंने आपको बताई थी बेसिक डिटेल्स, वो बेसिक डिटेल्स सारी की सारी यहाँ पे ओपन हो चुकी हैं आपके सामने। आप आपको थोड़ा नीचे आना है और यहाँ पे आओगे नीचे तो आपको दिख जाएगा यहाँ पे ऑप्शन, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के लिए दे रखा है, Download Notification के लिए दे रखा है, अदर वैकेंसी डिटेल्स के लिए दे रखा है। तो मान लीजिए अगर आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना है तो आपको सिंपली इसके सामने यहाँ पे क्लिक here पे आपको क्लिक कर देना है। एंड जैसे यहाँ पे क्लिक here पे क्लिक करोगे मेरे भाई, तो आपके सामने एक न्यू पेज विंडो ओपन हो जाएगी, जो कि यहाँ पे आप देख ही सकते हो। एंड यहाँ पे आपके सामने बहुत सारे वैकेंसीज की जो अपडेट है वो ओपन हो चुकी होंगी, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो। एंड यहाँ पे आपको फिल्टर का भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, आप फिल्टर का भी इस्तेमाल करके जॉब को फाइंड कर सकते हो। एंड डायरेक्टली यहाँ पे जॉब सर्च करोगे तो आपके सामने इस तरह का यहाँ पे इंटरफेस आपको दिखाई दे जाएगा, जो कि मैंने आपको बताई थी पोस्ट। देख सकते हो यहाँ पे असिस्टेंट मैनेजर की पोस्ट है। सिंपली अगर आपको यहाँ पे असिस्टेंट मैनेजर वाले में अप्लाई करना है तो सबसे पहले इसके जॉब डिस्क्रिप्शन के बारे में आपको पढ़ लेना है कि इसकी जॉब डिस्क्रिप्शन में क्या मांगा गया है, एक्सपीरियंस क्या है, कौन-कौन कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, कौन-कौन कैंडिडेट नहीं कर सकते हैं। ये जान, जानकारी लेने के लिए आपको जॉब डिस्क्रिप्शन पढ़ लेना होगा। अब जॉब डिस्क्रिप्शन पढ़ने का फ़ायदा क्या होता है दोस्तों, यहाँ पे आपको आसानी हो जाती है जॉब को फाइंड करने में और जॉब को समझने में, ठीक है। तो ये देख सकते हो यहाँ पे असिस्टेंट मैनेजर के लिए हम अप्लाई करना चाहते हैं। डिस्क्रिप्शन में यहाँ पे दे रखी है, पोजीशन जो रहेगी आपकी असिस्टेंट मैनेजर की रहेगी, लोकेशन जो देखने को मिलेगी आपको मुंबई के अंदर आपको लोकेशन देखने को मिलेगी, डिपार्टमेंट जो रहेगा आपका प्रोजेक्ट के अंदर डिपार्टमेंट आपका रहने वाला है।
एंड यहाँ पे आपको सारी डिटेल्स दे रखी होती हैं, जिसमें आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन, वर्क एक्सपीरियंस, ये सारी डिटेल्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है, जो कि यहाँ पे आप देख ही सकते हो। क्वालिफिकेशन की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे टोटल जो एक्सपीरियंस मांगा गया है दो टू, दो साल से लेकर के पाँच साल के बीच में अगर आपका एक्सपीरियंस है तो आप अप्लाई कर सकते हो। एंड अगर क्वालिफिकेशन की बात करी जाए तो यहाँ पे आपने बी कर रखा हो या फिर बी टेक कर रखा हो तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, इस फॉर्म के लिए एलिजिबल हैं आप। और जहाँ पे प्राइमरी लोकेशन जो रहेगी यहाँ पे नवी मुंबई के अंदर रहेगी, ठीक है। वर्क लोकेशन जो रहेगी नवी मुंबई के अंदर आपकी वर्क लोकेशन रहने वाली है। ये सारा कुछ यहाँ पे दे रखा होता है। जॉब टाइटल के बारे में बात करें तो यहाँ पे अडानी की तरफ से वैकेंसी देखने को मिलेगी और यहाँ पे रेगुलर परमानेंट यहाँ पे वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। जॉब टाइप जो रहेगी फुल टाइम, जो कि मैंने आपको बता दिया। अगर आप मान लीजिए इस वैकेंसी के लिए इंटरेस्टेड हैं तो आपके लिए अप्लाई ऑनलाइन का जो ऑप्शन दिखेगा सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। एंड यहाँ पे जब क्लिक करोगे आपको आईडी बना लेना है एक। अगर आपने आईडी नहीं बना रखी है तो आप अप्लाई नहीं कर पाओगे। तो सिंपली आपको अप्लाई बटन पे क्लिक करोगे तो आपके सामने एक न्यू विंडो खुल के ओपन हो जाएगी। अप्लाई बटन पे क्लिक करोगे आपके सामने इस तरह की न्यू विंडो खुल के ओपन हो जाएगी। आपको करना क्या होगा, यहाँ पे अपना एक अकाउंट को बना लेना है। जैसा कि यहाँ पे आप देख ही पा रहे होंगे, यहाँ पे आपका यूजर नेम एंड यहाँ पे आपको पासवर्ड डाल देना है। डालने के बाद यहाँ पे आपको लॉगिन का ऑप्शन दिखेगा, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। अगर मान लीजिए आप न्यू कैंडिडेट हैं, आपने अभी तक नहीं बनाया है, तो आप यहाँ पे न्यू यूजर पे क्लिक करेंगे। एंड यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको अपनी डिटेल्स देनी होगी, जैसे कि अपना ईमेल आईडी है, पासवर्ड है, ये सारी डिटेल्स आपको यहाँ पे देनी होगी। ईमेल आईडी को यूजर नेम में अपना ईमेल आईडी डाल सकते हो। पासवर्ड के लिए अपना एक पासवर्ड को ध्यान में रखना है, जो कि पासवर्ड आप भूले ना, वो पासवर्ड यहाँ पे डाल सकते हो। दोबारा से पासवर्ड डालना है। ईमेल आईडी का आपको यहाँ पे ऑप्शन दिख जाएगा, तो ईमेल आईडी यहाँ पे आप डाल सकते हो। सॉरी, यूजर नेम में आपको डालना क्या है, यूजर नेम आपको बना लेना है अपने नाम के अकॉर्डिंग, ठीक है। जैसे कि आपका कोई भी नाम है तो वो यहाँ पे नाम के अकॉर्डिंग अपना यूजर नेम बना लेना है। और यहाँ पे पासवर्ड डाल के ईमेल आईडी डाल के जहाँ पे रजिस्ट्रेशन के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। आपको बैक आना है, बैक आओगे यहाँ पे आपको लॉगिन का ऑप्शन दिखेगा, लॉगिन पासवर्ड का आपको सिंपली यहाँ पे आपको ऑप्शन दिख जाएगा, जो कि यहाँ पे आप देख ही पा रहे होंगे। यहाँ पे आपको आईडी यूजर नेम आपने डाला था वो है, पासवर्ड जो भी आपने डाला था वो यहाँ पे डाल देना है। लॉगिन बटन पे क्लिक करोगे आपका जो फॉर्म है वो खुल के ओपन हो जाएगा। वहाँ पे अपनी बेसिक डिटेल्स, बेसिक एक्सपीरियंस, ये सारी डिटेल्स आपको फिलअप कर देना है। अगर आपका कोई भी डाउट रहेगा, कोई भी इंक्वायरी हो तो मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो। और वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाकर के अपनी ब्रांच और अपनी ट्रेड को डालना बिल्कुल भी मत भूलना, क्योंकि वहाँ पे जाके वहाँ पे जाके मुझे पता चलता रहता है कि आपकी क्या ट्रेड है और किस ब्रांच से आपने डिप्लोमा डिग्री कर रखी है, तो मुझे बहुत ही हेल्प मिलती है वहाँ से। तो आई होप आपको सारी समझ आ गई होगी। अगर आपको फुल वीडियो चाहिए ऑनलाइन का फॉर्म के प्रोसेस के बारे में तो मुझे कमेंट में बता दीजिए, मैं आपको पूरा प्रोसेस ए टू जेड बता दूंगा कि आपको किस तरह से फॉर्म को फिलअप करना है। आई होप आपको सारी समझ आ गई होगी। जल्दी मिलेगा नई वीडियो में नई वैकेंसी के साथ।